मेरी बेहन जिस खुदा के लिए तुने ऐसा की आई आज कितने दिनोंगे वो ड्यूटी आपको जॉइन की होगी दस्तरी को शुरू किया नए अपने गर में डैरी में बिक कर रखा एक समा आएगा क्योंकि ये बड़ी बात हर को इंसान नहीं कर सा हर के बसकी बात कि इंसले शुरू नहीं का मारे को सक्क्रा है मारे क्या है सक्क्रा है पेडा है इसे सब ने पार कर हालेलुईया के इस स्ट्र का नाम बन जीत कोरें और जे गुन ना पूरे की रहने वाले हैं और सड़алась की गवाही जेए बदर्डरी की एक मिन ऑगा था जी जख़ब के लिया अप्लाइः कर रहे थे कि पर परमेश्री नीकार मिल रहे थे उर प्छिण युट कीचटिनी बική एंन्हें को बहुत अच्छी मिलेटी जो कि एहीं चाहिए पर भावांने ही जी संडी को अटेंड करना चाहिए और स्पाइंद की मन बनाया और जो बता रहे हैं कि एक मीना तक इनोंने काफी जगा जोब के लिए देखा अपलाई किया पर कहीं भी इनकी बात नहीं बनी क्योंकि काम तो बनता था पर छुटी ना होने के कारण चाते नहीं थे करना और जैसी परमेश्र कागे इनोंने प्रातना की तो परमेश क्यों ने भी एर के मन को देखा और अभी बतारे बहुत ही खोशे जब बतारे कि मुझे बिल्कुल भी जिंता नहीं कि महां पर सेलरी का में जिए इस बास से कुषए कि इनको हर संड़ी छुटी मिल रही है और जै बहुत कोशे कि परमेश्र इनको जोब के साथ ब्लैस किया इस प्लैसिंग के लिए जे परमेश्र का दनिवाद करते हम सब तारीफ करेंगे ग्लीसिया सच में जैसे इनोंने मन बनाया और परमेश्र को अपना मन दिया और सच में परमेश्र में भी इनके रस्ते को खोला और हर संड़े इनको छुटी मिल रही है और जै भी मीटिंग म आसकते कोई इनको परेशानी निये और जै बहुत ही खोशे इसको वाही के लिए जै परमेश्र का बहुत सरह दनिवाद करते हम सब तारीफ करेंगे ग्लीसिया सुनों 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 अगर ये ये बात इस गवाही को कोई संसारिक बंदा कोई शरीरिक इनसान सुने तो वो हुष्य है ये पर हुष्य है तो बूरखता है तस हजार मिल सा था हुष्य मो जोट दी 10,000 की शोड़ती और 4000 की लेली ये कुष्योनियों की काूंसी बडी बात है है ये हुष्यो बंदा है कि खाझाम यथ तो पर चारहजारं वाली लेली एक आत्मिक जो बंदा है जो आत्मिक इंसान है वो समस्थ दूसरा कित्तों को समझ आ रही है सुनों देखो एक महिना तक ये जोब ढूंड ते रहे हैं जहां पर भी जाते थे जोब मिल जाती थी कि अच्छी थी दस हजार विया मिल रहा था किया मिल रहा था दस हजार विया मिल रहा है पर संडे शुट्टी में वोलो किया संडे संडे शुट्टी में एक महिना तक बहुंसी जॉब ट्राई की मिल तो रही थी पर ये शोड़ते जाने क्यों क्यों क्योंकि संडे शुट्ट अब सुरूब मेरी बेहन अगर तुने ऐसा खुदा के लिए किया है तो याद रखना प्रमेशा मैं हमेशा बात बोलता हूं कि व्यास मूल समेथ एक एक पाई बाई को भी वह वापस अपको देगा एक चीज को देगा अब जब से अपने जौब हो शुरू की न अपने घर में डैरी में लिख कर रख ले ना बस मैं आपको समा आएगा आप लोगों के सामने खड़े होकर बताओ गए कि मैंनी इसे पतरस कहता प्रभू मैंने तेरे लिए अपने बीवी बच्चें हां अपने माता पिता को शोडा है बता मुझें मिलेगा को मैं थोड़ी न कहता हूं किसी को मेरे लिए को अपनी वीवे बत भेच अपनी माता पिता को शोड़े हां जो मेरे लिए सा करेगा वह इस से में किए कर फख गुनार और इसके बाद अनंत जीवन पाएगा कने आथन्सां मेरे लिए इसा करिए जिस खुदा के लिए तुन्हें ऐसा किया है अज कितना कितने दिन होंगे वो ड्यूटी आपको जॉइन की होई दस तरीक को शुरू किया ना अपने घर में डैरी में लिखकर रखना एक समा आएगा क्योंकि यह बड़ी बात है हर को इंसान नहीं कर सकता है से सची हर के बस की बात की नहीं इसलों मारे क्शक्रा यह मारए क्या है सक्रा पीडा है सै सब ने पार कर सकते कि इसे सब अ гол पार नी कर सकते कि अखाय है कि जरूरती है कि बोलो क्या थी पर ऐसा जो कोई खुदा के लिए करता है मैं मैं जानता हूं पर मिश्य कितना दियावा एक समय आएगा है पर मिश्य सब कुछ जितना आपका घटा है न शेह हजार कम हो गया न क्योंकि दस हजार से कि दस हजार की सेलरी वाली जौब मिल रही थी पर डूंडी मिली कितनी चार की क्योंकि जंडे शुटी अगर ऐसा किया है तो शेह हजार के साफ से आप अपने पूरे महिने के वो दिन जितने महिने हैं अप नोट करके रखना एक समा आएगा अप यहां पे लोगों को खड़े उकर बताओगे कि हमारा परमेश कितना समर्थ है कितना थाकतवार है वो कैसे हमारी घटी को अपने प्लैन को अपनी इच्छा को अपनी जोसना को हमारे जीबन में पूरा काता है याद रखना लिख रखना मैं आपको एक प्रूपेटिक वर्ड दे रहा हूं वो समा आएग अगर आज अपने असा किया न तो समा आने वाला है ठीक है परमेश आपको बहुत आशिश देगा कुछ कहना चाते हूं हाँ पापा खोश है बहुत खोश है निराश निये कि मेरा मेरा घटगिया मेरा शेह हजार कम हो गया तो परमेश आपको इससे भी जादा खुशियां देगा जादा बरकता देगा तारिफ करो जोर से